हेलो गाइस तो अभी हो चुका है मॉर्निंग तो आप सभी को गुड मॉर्निंग। और देख सकते हैं कि राचड़ इसको बोला जाता है। मैंने आप लोगों को बताया था कि जो बाँस से बना हुआ गेट रहता है, दरवाज़ा रहता है, उसी को राचड़ कहते हैं। यहाँ जपी सोया हुआ है। और नाइट में कुछ ऐसा हुआ था गाइस कि हम लोग जग तो रहे थे, हम लोग रात को बारह बजे तक से जग रहे थे गाइस। तब बहुत सारे लड़के आ गए थे, आपको मैं दिखाती हूँ कहाँ गए थे। देखिए उस पचरी पर आ गए थे और पचरी के बगल में हमारा राचड़ लगता है, तो वहाँ पर आ गए थे गाइस। तो हम लोग फिर देख रहे थे कि उन लोग राचड़ को निकाल रहे थे धीरे धीरे कर कर, तो निकाल रहे थे। तो फिर हम लोग यहाँ से आवाज़ें भी दिए कि नहीं निकालो, फिर उन लोग छोड़ तो देते थे, लेकिन फिर थोड़ी देर में आते थे और राचड़ का इधर साइड साइड में रस्सी बंधा था गाइस, तो उसको निकालने की कोशिश कर रहे थे। तो फिर हम लोग देखे तब तक उन लोग चले जाएंगे, फिर हम लोग राचड़ को निकाल कर ले आएंगे सोचे, पर वो जा नहीं रहे थे गाइस, वहीं पर थे और बहुत ज़्यादा मात्रा में आ रहे थे लड़के लोग। तो हम लोग फिर सोचे कि ले आना ही ज़्यादा ठीक रहेगा। तो फिर हम लोग गए, टॉमी को साथ लेकर गए गाइस, और राचड़ को फिर निकाल कर ले आए। तो आप लोगों को टॉमी से भी मिलवाती हूँ। टॉमी उन लोगों के ऊपर बहुत भौंक रहा था, बहुत ज़्यादा भौंकने लगा था। तो कुछ लड़के डर भी रहे थे और कुछ तो बोल रहे थे कि काटेगा तो काटेगा, निकालेंगे, ऐसा कुछ बोलने लगे थे। है ना टॉमी, क्या कर रहे हो बाबू? तो ये देखिए हमारे टॉमी को, दिखाओ अपना फेस, ये क्यूटी पाई। टॉमी इधर दिखाओ ना अपना फेस, इधर दिखा दो बाबू, ऐसे दिखते हो ना आप। <laughs> तो टॉमी बहुत अच्छा है गाइस, टॉमी जो है ना बहुत ही अच्छा है। तो अभी इसको उधर ले जाऊंगी क्योंकि इधर घाम भी आ गया है, तो यहाँ रखना ठीक नहीं है। तो इसको अभी ले जाते हैं हम लोग आंगन में। देखिए पेड़ कितना मस्त है गाइस, यहाँ तक से इधर अभी धूप आ चुका है। तो देखिए टॉमी भी यहाँ आ गया जहाँ छाँव है। टॉमी छाँव में आ गए बाबू। हम्म। टॉमी छाँव में आ गए ना। हम्म। तो चलिए गाइस फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि जो भी हमारा वीडियो पड़े तो नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। हाँ, और एक और बात बताना था गाइस मेरे को कि बहुत मुश्किल से एक एक सब्सक्राइबर मैं वो कर रही हूँ, बहुत मुश्किल से, मतलब आ, कहते हैं ना कि बहुत मुश्किल से एक एक सब्सक्राइबर हम लोग इकट्ठे कर रहे हैं। तो उसमें भी क्या होता है गाइस, कोई कोई ऐसे अभी कोई तो मेरा वीडियो देखता है नहीं उतना कोई, लेकिन जो देखता भी है एक दो व्यक्ति तो बस ऐसे ही देख कर वो भी पता नहीं स्किप कर देते हैं या जो भी वो अपना जाने। तो।
उसमें से भी क्या है गाइस के कुछ लोग अनसब्सक्राइब कर दे रहे हैं। मेरे को नहीं पता कि क्यों कर रहे हैं, पर मैं अगर जो कोई भी मेरा इस वीडियो को देखता है गाइस तो प्लीज़ मेरे को आप लोग सजेस्ट करें कि कुछ भी मेरे मतलब वीडियो में कुछ भी गड़बड़ी है या कुछ ऐड करना है इसमें तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताएँ गाइस। क्योंकि गाइस मेरे को उतना नॉलेज है नहीं ब्लॉगिंग का कि मैं ब्लॉगिंग कैसे करूँ। तो आप लोग मुझे बताएँ कि मैं किस तरीके से, कि मैं किस तरीके से ब्लॉगिंग करूँ तो फिर मैं उसी तरीके से कोशिश करूँगी, आप लोग जैसा बोलेंगे वैसा मैं कर सकूँ। तो प्लीज़ गाइस मुझे सपोर्ट करें गाइस। जो है एक एक सब्सक्राइबर जो होते हैं बड़ी मुश्किल से करते हैं, क्योंकि मैंने इससे पहले भी ब्लॉगिंग स्टार्ट किया था, पर मैं ब्लॉगिंग नहीं करती थी, शॉर्ट वीडियो डाला करती थी। तो उसमें बहुत ही मुश्किल से एक एक सब्सक्राइबर मिलते थे, तो इसलिए मैं उसको भी वो कर दी थी गाइस। फिर मैं ना दो तीन महीने के लिए छोड़ दी थी, क्योंकि मन बहुत उदास हो हो गया था उस टाइम, कुछ रिस्पॉन्स ज़्यादा इसमें मिल नहीं रहा था। तो फिर मैंने सोचा कि चलो करते हैं इसी में मेहनत, क्या पता धीरे धीरे हो जाए। तो फिर से मैंने स्टार्ट किया गाइस। तो प्लीज़ गाइस आप लोग ज़रूर सपोर्ट करें, जो कोई भी ये वीडियो देख रहा है तो उससे मैं कहती हूँ कि प्लीज़ आप लोग मेरा सपोर्ट करें, मेरे चैनल को शेयर करें, और अगर कोई है तो आप लोग उनको बताएँ मेरे चैनल के बारे में, क्योंकि गाइस मेरे को आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। तो इसलिए मैं आप लोगों को कह रही हूँ कि आप लोग मेरा सपोर्ट करें। मैंने, मैं मनोज डे भैया का वीडियो भी देखती हूँ, तो उनका भी मैं जब पहले पाँच साल पुराना वीडियो देखती हूँ तो उतना कुछ उसमें वो था नहीं, मतलब जैसे कि अभी जो ब्लॉगिंग वो करते हैं तो उसमें इतना अच्छा दिखाते हैं, सब कुछ बहुत एकदम सुंदर सा रहता है। लेकिन तब का उनका वीडियो में ऐसे कुछ सुंदर था नहीं, मतलब ऐसी नॉर्मल वो भी दिखाते थे, कुछ एडिटिंग उतना ज़्यादा उनको भी नॉलेज नहीं थी जितना अभी है गाइस। तो वो भी फिर भी अपना मेहनत करते गए करते गए और आज देखिए कि मनोज डे भैया कितना आगे चले गए हैं, बहुत आगे वो चले गए हैं गाइस। तो वही मैं देखती हूँ मनोज डे भैया का ब्लॉगिंग कि वो कितने पहले कितने वो भी गरीब थे और उनको उतना कुछ नॉलेज था नहीं ब्लॉगिंग के बारे में, फिर भी वो अपना मेहनत करते थे, ब्लॉगिंग करते रहते थे। मैंने देखा गाइस उनका ब्लॉगिंग उतना तब का ब्लॉगिंग उतना ख़ास था नहीं जितना अभी है गाइस। मैं उनको बुरा नहीं कहती ना उनका ब्लॉगिंग को, पर बस इतना बोल रही हूँ कि जैसे हम लोगों को अभी नहीं आता है ना गाइस ब्लॉगिंग में कैसे क्या करें, कहाँ पर किसको ऐड करें, उसी प्रकार मनोज डे भैया को भी नहीं आता था। तो फिर वो क्या करें, अपना धीरे धीरे ग्रो करते गए हैं इसमें, तो उनको नॉलेज आती गई है धीरे धीरे अपना मेहनत करते गए तो। तो गाइस उसी प्रकार मेरे को भी आप लोग वो करेगा इस मेरे को भी आगे बढ़ाएँ, मेरा सपोर्ट करें गाइस। जो कोई भी ये वीडियो देखेगा तो उससे मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने और अपनों को ज़रूर बोलें कि मेरे चैनल को वो सब्सक्राइब करें। तो ठीक है गाइस, ब्लॉगिंग यही हम लोग समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।